हलो दोस्तों PKR Electrical Engineering Classes में आपका स्वागत है Jupiter Plus C.J.E. के हिसाब से आपर Jupiter Plus C.J.E. को टार्गेट करते हुए सर्वे के सारे टॉपिक्स को यहाँ पर डिस्कस करेंगे तो देखते हैं पहला चैप्टर सी उनिट देख लेते हैं तोटल बारा यूनिट में बाता है तो पहले यूनिट है fundamental of survey इस fundamental of survey में यानि की rules को पढ़ेगे कि survey के क्या rule है survey क्या होता है इसके simple definitions survey क्या errors क्या है थोड़ा सा introduce किया जाएगा यहाँ पर fundamental of survey में इसके बाद आता है chain survey chain में chain से समदे जितने भी related तत होंगे वो सारे discuss करेंगे chain survey से फिर compass survey यह directions से related होगा compass survey वहाँ पर बात करेंगे traversing, labeling, theodolite, contouring, plantable survey, measurement of area and volume, tachometer survey, curve और advanced survey equipment तो आप देखते हैं कि fundamental of survey तो fundamental of survey में सबसे पहले survey की definitions क्या है तो सबसे पहले survey की definition प्रत्वी की सतय पर इस्थित प्रत्वी की जो सतय होती है उस्थित बिंदूओं की सापेक्च और निर्पेक्च स्थिति को ग्याद करना ही सर्वेक्चन सर्वेक्चन क्या है? सर्वे क्या है? माल लीजे ये प्रत्वी इस तरीके की करवेचर होगी प्रत्वी की सतय कोई पॉइंट ए है माल लीजे आप ठिक कोई पॉइंट भी हाओंगा और प्रत्वी की सतय पर इस्तित बिंदों की सापेक्ष या निर्पेक्ष इस्तिति को ग्याद करना ही सरविक्षन यानि कि A के respect में B कितने उचाई पर है या कितनी दूरी पर है ये सारी चीज़े major करना ही आपका उद्देश होगा तो इसे हम कहते हैं सर्वे यानि कि प्रत्वी की सत्य पर इस्तित बिंदों के सापिक्ष निर्पिक्ष इस्तिती को ग्यात करना ही सर्वेक्ष एक ही respect में B की उचाई कितनी है B कितनी दूरी पर है क्या छेत्र की स्तिती है गनी आबादी है या बिल्डिंग स्वनी कैसा इंडस्टीज एरिया है या रेजिडेंसल एरिया है तो वो सारी चीज़ों को हैंपर सर्वे के थ्रू ही डिसकस करते है तो प्रत्वी की सताय परिष्टे साफिक चनरपिक चस्तिती को ग्यात करना ही सर्वेक्चन है अगला है की horizontal plane अब बात आएगी एक तो horizontal plane होता है वो एक vertical plane होता है जब आप प्रत्वी की सताय की बात करेंगे तो सताय के surface parallel जो होगा उसको हम कहेंगे horizontal plane ठीक horizontal plane उसको क्या कहेंगे horizontal plane और उपर जो होगा उर्दवादर जो होगा उसको कहेंगे vertical plane अब बात आती है कि horizontal plane क्या होता है तो देखे plane की बात करते हैं तो सबसे पहले ये earth surface होगी इसके parallel जो होगी वो होगी level line earth surface के parallel जो होगी वो level line तो लेविल लाइन की जो इस परसी होगी वो होगी होरीजेंटल लाइन या होरीजेंटल प्लेन तो इसी को लेविल प्लेन भी कह सकते हैं तो लेविल प्लेन के रिस्पेक्ट में जो इस परसी होगी उससे क्या कहेंगे आप होरीजेंटल प्लेन तो horizontal plane में कैसी दूरी मापेंगे आप छेति दूरी तो इसे हम survey कहते हैं यानि कि horizontal plane में जो छेति दूरी मापेंगे उसे surveying कहते हैं वो vertical plane में उर्द्वादर दूरी मापी जाती है जिसे हम labeling कहते हैं यानि कि उचाई मापी जाती है तो survey इंग की अंतरगत ही labeling आती है SME की labeling अलागे तो survey इंग की अंतरगत ही labeling का भी अध्यन किया जाता है के लिए primary aims क्या होते है field survey क्या होते है उद्देश क्या होते है जो field survey आप कर रहे हैं किसी का तो उसके उद्देश क्या होते है तो उद्देश देख दें बिंदूओं की बीच की छहती दूरी मापने के लिए बिंदूओं की बीच की छहती दूरी माना की कोई बिंदू A है और B पॉइंट है एलाइंस के थुरू तो दो बिंदू A और B तो A और B बिंदू के बीच की छहती दूरी तो A और बिंदू के B के बीच की छैतित दूरी हम हो सकता है कि चेन से माप एं, टेप से माप एं, थियूडर, आटो लेविल से माप एं या टोटल स्टेशन से माप एं, किसी से भी माप सकते हैं तो दो बिंदू के बीच की छैतित दूरी के मापने करें सर्वे का क्या उद्देस है कोई भी सर्वे कर रहे है तो उसका उद्देस क्या है क्यों उनकी बीच की कोई बिंदों के बीच की दूरी मापना बिंदों की बीच की उर्दवाधर दूरी भी मापना माली जे A.B. के respect में второй इसते थे समुद्र लेविल से B.A. के respect में कितना गहराई में है या उचाई में इसते थे ये सारी चीजे ग्यात करना यानिकि समुद्र लेविल जो होगा यानिकि डैटम से समुद्र के लेविल से मीं C.L. से कितनी उचाई पर A और B पॉइंट है एक दूसरे के रिस्पेक्ट में भी मेजर कर सकते तो वर्टिकल एलिवेशन मापने के लिए अब अगला है कि एबरेटी डारेक्शन यानि कि एक चिक मानी हुई दिसा से किसी लाइन का होरीजेंटल अंगल मान लीजे ये होरीजेंटल लाइन है आपने ये मान लिया था कि ये कोई डारेक्शन है कोई अधर आपने मानी हुई दिसा मानी कोई ये मान लिया अपने नॉर्थ है तो इससे जो एंगल मेजर किया जाएगा ये जो लाइन का जो एंगल major किया जाएगा वो भी क्यात कर सकते हैं उद्ध किया है घमारा यही fix direction है माईलो आपको पता है कि fix direction है north आपको दी north से किसी line का उसके horizontal angle major करना तो ये सारे इसके aims होते हैं कि primary aims होते है अब आता आती है प्रत्वी की प्रत्वी की बात करेंगे हमें आप अर्थ की बात करेंगे तो अर्थ तो पहले ही question साता है कि अर्थ पूर्ण गोल नहोंकर कैसी है एक oblet आकर की अंडाकार आकर की या स्फराइड आकर की हम कह सकते हैं स्फराइड और जियोईट तो याद रखना प्रत्वी गोल नहीं है तो कैसी हो सकती है oblet option में हो सकता है प्रत्वी का आकर कैसा होता है option में oblet भी हो सकता है स्फराइड भी हो सकता है या जोईट कोई भी एक हो सकता है तो वो आपका answer हो जाएगा अगर तीनों हैं तो आपको options जोईट लगा क्या जोईट अब बात आती है polar axis की लंबाई और equator axis की लंबाई equatorial axis की लंबाई देखें ये प्रत्वी होगी तो north और south जो होते हैं उनको हम बोलते पोल तो north और south को जो lines जोड़ती हैं उनको हम क्या कहते है polar axis नौर और south को जोड़ने वाली जो रेखा होती है उसको हम कहते पोलर एक्सिस तो पोलर एक्सिस की जो लंबाई होती है वो 1, 2, 713.83 यानि कि 12,713.83 किलो मेटर कितना? 12,713.83 किलो मेटर अब एक्यूटेरियल एक्सिस अब ये वाली जो एक्सिस होगी ये तो नौर्ड साउथ हो गई तो east best को जोडने वाली जो line होगी उसको हम क्या कहेंगे equatorial axis तो 12756.87 km 12756.87 km अब उनका different निकाल लेंगे तो जब different कितना आता है तो 42.95 km तो आपको याद रखना है कि polar axis जो equatorial axis का जो different होता है वो कितना होता है 42.95 km अब आता है कि survey तो survey का classification कीजिए तो primary classification जब करते हैं तो प्रत्वी की बक्रता के आधर पर survey को दो प्रिकार का होता है एक plane survey एक geodetic survey primary classification तो प्रत्वी की बक्रता के आधर पर किसके आधर पर प्रत्वी की curvature ओपर यानि कि प्रत्वी किस कर्व प्रत्वी की कर्व याद रखना जो कर्वेचर होती है प्रत्वी कैसे आकार की है गोल तो है नि कर्वेचर किस तरीके की है एक औगलेट इस्फ्राइट आधी तरीके की है तो उसकी जो कर्व होगी प्लेइन तो है नि अकर उसकी सर्फेस देखा आपको प्लेइन देखती में प्लेइन की सर्वे में प्रत्वी सर्वे के बकरता और्धार द्यान नहीं दिया जाता यानि कि करवेचर of earth को consider नहीं किया जाता यानि कि उसमें समलित नहीं किया जाता plane survey किसे कहते प्रत्वी की बकरता को जिसमें समलित नहीं किया जाए plane survey किसे कहते जिसमें प्रत्वी की बकरता को समलित नहीं किया जाए यानि कि curvature of earth को consider नहीं किया जाए यानि कि जोड़ा नहीं जाए उसमें यानि कि सतय को कैसा माना जाए कर्ब सतय ना हो करकि उसकी सतय को कैसा मान लिया जाए प्लेन एक समतल सतय कैसी मानी जाए एक समतल सतय प्लेन सर्वे कब माने जाती यानि कि फ्लैट सर्फिस उसको समतल सतय मान लिया यानि कि plane survey जब एरिया 260 km-2 से कम यानि कि किसी भी जब आप survey कर रहे हैं उसका area अगर 260 km-2 से कम होता है तो वहाँ पर कौन सी survey की जाती plane surveying की जाती plane survey में जो triangle बनता उसको हम क्या कहते हैं plane triangle plane survey में जो triangle बनता है उसको आप क्या कहते हैं यानि कि जो plane surveying में जो triangle बनता है उसको हम plane triangle कहते हैं clear plane survey में जो triangle बनता है यानि कि जब आप सत्य surface कैसी मानिग plane अब मालीजे ये point A है कोई B point यहां होगा C point यहां होगा तो इन तीनों को जो जोड़ेंगे जो triangle बनेगा तीनों का वो कौन सा triangle कहलाएगा plane triangle plane survey में किनी अलग-अलग बिंदों से plane survey में यानि कि सत्य कैसी मानि plane समतल सत्य मानि ठीक plane मानि तो अब दो बिंदों मान लीजे ये A point है ये B point है तो इससे हम plumb of line खीचेंगे तो दो अलग-अलग बिंदों से plane survey में कभी भी plumb of line खीजाती तो वह एक दूसरे के कैसे होती है समानतर क्या होती है तो plane survey में किनी अलग-अलग बिंदों से plumb of line हमेशा समानतर होती है कितने भी अलग-अलग बिंदों से आप खीचेंगे तो भी plumb of line हमेशा कैसी होगी parallel होती है प्रत्वी की सतय पर सरफेस पर खींची गई 18.2 बक्रा कर किलोमीटर रेखा के दोनों सरों को सीधी रेखा से मिलाने पर बनी सबस्टेंस जो कौड होती उपजीवा जो होती उसकी लंबाई में एक सेंटीमीटर का अंतर आ जाएगा क्लियर यानि की देखते हैं क्या कहना चाहरा है आपकी ये सतय थी प्रत्वी की सतय कैसी है इस तरीके की है तो ए से बी पॉइंट जो करवेचर है सतय पर खींचीगी बक्रा कर सतय पर कितना 18.2 किलोमीटर कितनी 18.2 किलोमीटर की बक्र करवेचर लिया तो उसको जो A से B point को करवाकार में मिलाएंगे 18 से 2.9 km में कैसे करवाकार में और सीधा मिला दें direct तो इन दोनों का यानि कि जो करवे चराकर की रेखा है और A B line की जो सीधी रेखा है इन दोनों का जो अंतर आएगा वो कितना आएगा एक सेंटीमीटर का अंतर आएगा तो यह important है कितने आएगा एक सेंटीमीटर का अंतर यानि कि आपका 10 M है कितना 10 M अब आता है Geodetic Survey अब क्या आता है Geodetic Survey अब जियोडेटिक सर्वे की बात करते है तो जियोडेटिक सर्वे कहा करना चाहिए Geodetic Survey का पहला पॉइंट है कि जियोडेटिक सर्वे में प्रत्वी की बकृता को समलित किया जाता है यानि कि करवेचर प्रत्वी की जो अर्थ अप्द करवेचर होती है करवेचर को include किया जाता है तो geodetic survey में पहला point है यह कि geodetic survey में प्रत्वी की बक्रता को समलित किया जाता है यानि कि प्रत्वी को कैसे माना जाता है कि प्रत्वी एक बक्राकार की होती है ना की समतल होती है प्रत्वी को कैसे किलो मीटर स्कॉयर से अधिक होना चाहिए कितना होना चाहिए 260 किलो मीटर से अधिक होना चाहिए 260 किलो मीटर स्कॉयर से अधिक होना चाहिए तो वहां क्या करेंगे आप जियोडेटिक सर्वे अगला कुछ जियोडेटिक सर्वे के लिए अधिक परिशुद उपकरण तथा बिधियों का उप्योग किया जाता है जब भी आप Geodetic Survey प्रियोग करते हैं तो आपके उपकरण और बिधियोग जो भी होती है वो किया जाती है इसमें जितनी भी लाइन होगी वह कर्व लाइन होती है कर्व लाइन से जो ट्राइंगिल बनता है उसको हम Spherical Triangle कहते हैं इसमें जितनी भी लाइन्स होती है वो कर्व लाइन्स होती है क्योंकि प्रत्वी की कर्व तो कैसी लाइन्स एक प्लेई नहीं होगी लाइन कैसी होगी एक कर्वी चराकार की याद रखना प्रत्वी को इसमें line plane नहीं कर C दी नहीं होती कैसी होती करवाकर की तो करवाकर सी जो lineों से मिलकर जो triangle बनेगा उसको हम कहते है spherical triangle क्या कहते है spherical triangle कहलाता spherical triangle कहलाता देखिए जैसे माल भी तो A B से triangle बना हुआ है आपका A से B करवाकर B से C है करवाकर C से A भी करवाकर कैसे हैं करवेचराकर तो जो ये करवाकर का बन रहा है तो इस ट्राइंगिल को जो ट्राइंगिल बनता है इसको कहते हैं स्फेरिकल ट्राइंगिल इसको क्या कहते हैं स्फेरिकल ट्राइंगिल देखिए यहां पर बना हुआ है तो और जो angle बनेंगे यानि कि जो spherical angle यानि कि alpha alpha beta gamma क्या बनें alpha beta gamma अब बात करते हैं अगर तीनों बिंदों को direct direct सीधे सीधे point से जोड़ें A को C से B को C से A को B को तो इस तरीके से जोड़ेंगे तो कैसा triangle बन जाएगा plane triangle तो इनके कोनों का जो value मानी वो alpha dash, beta dash और gamma dash मानी यानि कि spherical triangles जो triangles बनेगा इसमें geodetic survey में जो triangle बनता है वो spherical triangle होता है plane table, plane surveying में जो triangle बनता है उसे हम plane triangle कहते हैं अब spherical triangle से समदेद कुछ terms होते हैं उन्हें देखते हैं spherical triangles में तीनों कोनों का योग spherical triangles में तीनों कोनों का योग यानि कि alpha, beta, gamma की जो value होती है वो 180 से अधिक होती है और 540 से कम होती है यानि कि spherical triangle के तीनों कोनों का योग 180 से अधिक होता है और 540 से कम होता है प्लेन ट्राइंगल के तीनों कोनों का योग आपका कितना होता है बनेटी होता है प्लेन ट्राइंगल में तीनों कोनों का योग और प्लेन ट्राइंगल के तीनों कोनों का योग और प्लेन ट्राइंगल के तीनों कोनों के योग का अंता है स्फेरिकल ट्राइंगल है उसके तीनों कोनों का यूग और प्लेन ट्राइंगल के तीनों कोनों के यूग का अंतर जो होता है वो कितना होता है वन सेकेंड होता है कितना होता है वन सेकेंड आता है कितना आता है वन सेकेंड लेकिन जो स्फेरिकल ट्राइंगल होता है उसका च चैनल को थैंक यू